नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। हम यहाँ पर बात करने वाले हैं mptet 25 march 1st shift का पेपर। यहाँ पर देखेंगे कि किस तरीके से प्रश्न आए हैं, बाकी पेपर के अकॉर्डिंग कठिन है या सरल, ये हम एंड तक देखेंगे तभी पता कर पाएंगे। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है कि भारत का पहला तितली पार्क कौन सा है? तितली पार्क पूछा गया है प्रथम, तो बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? बेंगलुरु में, कर्नाटक। संवाद विधि के प्रतिपादक कौन है? तो संवाद विधि के प्रतिपादक है प्लेटो। नेक्स्ट है, भुजंग किसका पर्यायवाची है? तो भुजंग सांप का पर्यायवाची है। गांधी सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो गांधी सागर बांध चंबल नदी पर बना हुआ है। टोटल गांधी सागर पर बांध है चार, जिसमें से एकमात्र बांध गांधी सागर बांध एमपी में है, बाकी तीन राजस्थान में है। नेक्स्ट है, विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? तो 17 अप्रैल को मनाया जाता है। मैंने आपको प्रत्येक वीडियो में बोला है कि दिवस से रिलेटेड यानी जितने भी इम्पोर्टेंट दिवस है आप उनको अच्छे से पढ़ लीजिए, उनमें से एक तो प्रश्न आ ही रहा है। कवक तथा शैवाल के बीच सहजीविता का कार्य करता है, कौन करता है? लाइकेन। नेक्स्ट है, बुद्धि का संबंध किस चिंतन से है? बुद्धि का संबंध किस चिंतन से है? तो अभिसारी चिंतन से होता है। चिंतन दो प्रकार के होते हैं, अभिसारी और अपसारी। नेक्स्ट है, पोर्टियस भूल भुलैया टेस्ट किस आयु के बालकों के लिए होता है? तो ये होता है 3 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए। नेक्स्ट है, भारत में विमानों का आगमन कब हुआ था? तो भारत में विमानों का आगमन हुआ था 1911 में। यहाँ पर प्रश्न, प्रश्न ये है कि विमानों का आगमन कब हुआ था? 1911 में। नेक्स्ट प्रश्न है कि ओणम किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तो ओणम है केरल राज्य का प्रमुख त्यौहार। अगला प्रश्न इसी में है कि दयानंद में कौन सी संधि है? तो दयानंद में दीर्घ संधि है, दयाधन आनंद। यहाँ पर तीन प्रश्न है, एक, दो और तीन। नेक्स्ट है, स्वकीय का विलोम शब्द पूछा गया था, तो स्वकीय का होता है परकीय। अगला प्रश्न है, घनानंद को किस युग का कवि माना जाता है? तो घनानंद को रीतिकाल का कवि माना जाता है। नेक्स्ट है, भविष्य की धातु कहा जाता है। प्रश्न आया था कि भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है कि भविष्य की धातु किसे कहा जाता है? तो टाइटेनियम को कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाता टाइटेनियम।
हाँ भाई मैं देख रहा हूँ, मेरे इधर क्या थोड़ा आवाज़ आ रही है, मैंने इसलिए म्यूट कर रखा है।
सक्रिय ज्वालामुखी किस महासागर में सबसे ज़्यादा स्थित है? तो प्रशांत महासागर में स्थित है।
हेलो।
ग्रेनाइट पाया जाता है, यानी ग्रेनाइट कौन सा शैल है? तो ये आग्नेय शैल है। क्षुद्र ग्रह स्थलीय प्रभाव अंतिम चेतावनी प्रणाली किसके पास है? तो ये नासा के पास है। अगला प्रश्न था, आम के आम गुठली के दाम, मुहावरे का अर्थ बताना था। तो किसी काम में दोहरा फायदा होना, आम के आम गुठली के दाम। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था की उम्र क्या होती है? तो ये जीन पियाजे से रिलेटेड प्रश्न है। पूरी mptet पेपर में वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग, जीन पियाजे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहे हैं, इनसे ही बार बार प्रश्न पूछे गए हैं। तो यहाँ पर जीन पियाजे से संबंधित प्रश्न है, जीन पियाजे ने चार अवस्थाएं बताई हैं। तो यहाँ पर मूर्त संक्रियात्मक अवस्था की उम्र पूछी गई है, तो राइट आंसर था सात से ग्यारह वर्ष। नेक्स्ट है, कौन सा पालन नहीं करते हैं, यानी कौन सा पालन नहीं होता है? तो शैवाल पालन नहीं होता है। किंडरगार्टन विधि के जनक पूछे गए थे, तो फ्रेडरिक फ्रोबेल किंडरगार्टन विधि के जनक हैं। सिद्धांत से संबंधित प्रश्न बार बार पूछे गए हैं, किसी विधि के जनक पूछे गए हैं, कब आई थी वो विधि, ऐसे पूछा गया है। तो अब जिस किसी का पेपर बाकी है, यानी तीन पेपर बाकी है, आज के सेकंड शिफ्ट और कल की फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट, यानी कल लास्ट पेपर है, तो जिस किसी का बाकी है वो अच्छे से देख लें। नेक्स्ट है, संरक्षित क्षेत्र किसे कहते हैं? तो संरक्षित क्षेत्र, क्षेत्र उसे कहते हैं जिसकी सुरक्षा की जा रही हो। मिट्टी के निर्माण में कौन सा कारक नहीं होता? मिट्टी के निर्माण में कौन सा कारक नहीं होता? तो मूल शैल, उच्चावच, समय, जलवायु तथा जैविक तत्व, ये सभी तो मिट्टी के निर्माण में सहायक होते हैं या मिट्टी के निर्माण के कारक होते हैं। अब इनके अलावा जो ऑप्शन था वही हमारा आंसर था। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश क्रीड़ा परिषद का गठन कब हुआ? तो ये हुआ है एक अप्रैल, सॉरी, एक अक्टूबर उन्नीस सौ पिचहत्तर को। एच आई वी का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो एच आई वी का फुल फॉर्म, फुल फॉर्म होता है ह्यूमन इम्यूने, इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। अगला प्रश्न है, किशोर न्याय अधिनियम कब आया? तो किशोर न्याय अधिनियम, अधिनियम आया था उन्नीस सौ छियासी में और इसे लागू किया गया था दो हज़ार में। ये दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, लागू कब हुआ और आया कब। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी की शुरुआत कब हुई? तो ये हुई थी सत्रह फरवरी दो हज़ार पाँच को। टेस्ट मैच में सबसे तेज शतक किसने लगाया? तो ब्रेंडन मैकुलम ने लगाया। कहाँ से संबंधित है? ये न्यू, न्यूजीलैंड से संबंधित है। और किसके खिलाफ लगाया था? तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ लगाया था। अगर बॉल पूछा जाता तो बॉल हो जाता चौवन, यानी कि चौवन बॉल में शतक लगाया था। ओके दोस्तों, यहाँ पर हमने देखे लगभग चालीस से पैंतालीस प्रश्न। आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।
हम्म।